मंच पर विराजमान Bihar के राज्यपाल श्रीमान रामनाथ कोविंद जी, Bihar के मुख्यमंत्री मेरे मित्र श्रीमान नीतीश कुमार जी, केंद्र में मंत्रिपरिषद के मेरे साथी श्रीमान सुरेश प्रभु जी, श्री रामविलास पासवान जी, श्री रविशंकर प्रसाद जी, श्रीमान राधा मोहन सिंह, श्रीमान राजीव प्रताप रूडी जी, श्रीमान रामकृपाल यादव जी, श्रीमान गिरिराज सिंह, श्रीमान मनोज सिन्हा जी, श्रीमान उपेंद्र कुशवाहा जी, Bihar के उप मुख्यमंत्री श्रीमान तेजस्वी प्रसाद यादव जी, श्री सुशील कुमार Modi जी, डॉक्टर प्रेम कुमार जी, सांसद श्रीमान नित्यानंद राय जी और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन श्री ए के मित्तल जी और विशाल संख्या में पधारे हुए प्यारे भाइयों और बहनों, ये आपका उत्साह देख करके मैं अंदाज लगा सकता हूं कि इस ब्रिज के प्रति आप लोगों के मन में कितना महात्म्य है। ये ब्रिज के कारण न सिर्फ यातायात लेकिन यहां के आर्थिक जीवन में भी कितना बड़ा बदलाव आ सकता है, इसका भली भांति अंदाज आप सबके उत्साह के कारण मैं अनुमान लगा सकता हूं। मां गंगा उत्तरी Bihar और दक्षिणी Bihar दोनों को जोड़ती है, लेकिन नागरिकों को जुड़ने के लिए व्यवस्थाएं आवश्यक होती है। अब आप कल्पना कर सकते हैं, जब नीतीश जी रेल संभालते थे, अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, तब का ये सपना इतने सालों के बाद आज पूरा हो रहा है। अगर पिछले 10 साल में इसको अगर निग्लेक्ट न किया गया होता, रूटीन बजट के हिस्से से भी अगर काम किया होता, तो भी शायद पांच सात साल पहले ये काम पूरा हो गया होता। 600 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला प्रोजेक्ट विलंब होने के कारण 3000 करोड़ रुपए तक पहुंच गया। ये पैसे जनता जनार्दन के हैं, लेकिन कोई न कोई ऐसे कारण आते हैं कि हमारे देश में विकास की प्रक्रिया अलग हो जाती है और बाकी प्रक्रियाएं उभर करके आ जाती है। पिछले 18 महीनों में इसका सबसे ज्यादा काम इतने कम समय में 18 महीनों में हुआ। करीब 34% काम जो अधूरा पड़ा था इसको पूरा किया गया। और हम मानते हैं कि अगर भारत का सस्टेनेबल Development करना है, अगर भारत को आने वाले 25 साल 30 साल तक लगातार विकास की नए नए आंक पार करते जाना है, वो तब तक संभव नहीं होगा जब तक हमारा पूर्वी हिंदुस्तान डेवलप नहीं होगा। चाहे पूर्वी उत्तर प्रदेश हो, चाहे Bihar हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो, आसाम हो, नॉर्थ ईस्ट हो, उड़ीसा हो, ये सारे क्षेत्र जितने तेजी से डेवलप होंगे, हिंदुस्तान उतनी ही तेजी से आगे बढ़ने वाला है। अब भारत की विकास की जो नर्व सेंटर है, वो नर्व सेंटर ईस्टर्न India में है। और अगर हम पूर्वी भारत को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो हमें शॉर्टकट के रास्ते से नहीं कर पाएंगे। अब तक हम तत्कालीन समस्याओं को स्पर्श करते गए, लोगों की तत्कालीन आवश्यकताओं को एड्रेस करते गए, लेकिन अब समय की मांग है कि हम लोगों की तत्कालीन आवश्यकताओं को तो जरूर एड्रेस करें, लेकिन इस पूरे क्षेत्र को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाना है तो लंबे अरसे की व्यवस्थाओं को भी विकसित करना अनिवार्य है। रेल और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके अंदर इतनी ताकत होती है कि वह विकास की न सिर्फ नींव रख देते हैं, लेकिन विकास को गति भी दे देते हैं। और इसलिए पिछले सरकार ने पांच साल में रेलवे के पीछे Bihar में जितना खर्चा किया, उससे करीब करीब ढाई गुना ज्यादा पिछले डेढ़ साल में वर्तमान सरकार ने किया है। ये इसलिए किया है कि मैं बिल्कुल, मेरा एक कन्विक्शन है कि भारत का भाग्य बदलना है तो हमें Bihar का भाग्य पहले बदलना होगा। Bihar को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाना होगा और केंद्र और राज्य मिलकर के कंधे से कंधा मिलाकर के इस काम को करेंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है। और इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर मुख्यतः रेलवे और रोड आज उत्तर Bihar दक्षिण Bihar को जोड़ने वाले तीन प्रोजेक्ट एक साथ लोकार्पण एवं शिलान्यास हो रहा है। अब आप देखिए, एक काम तो मैं आज वो कर रहा हूं कि जहां पर पहले मोकामा दोनों तरफ डबल लाइन थी, लेकिन बीच में ब्रिज ऐसा था कि वहां डबल लाइन नहीं थी। और उसके कारण वो दोनों तरफ की डबल लाइन का जो खर्चा है उसका कोई उपयोग ही नहीं है, क्योंकि वो आकर के बॉटलनेक बन जाता था।
अब इस बात को हमने हाथ में लिया है और मुझे विश्वास है कि हम समय की सीमा में इसको पूरा करके देंगे और उस इलाके के विकास के लिए भी एक बहुत बड़ी गति आ जाएगी। मेरे Bihar के नौजवानों, आपको एक बहुत बड़ा तोहफा इन दिनों मिला है। दो लोकोमोटिव्स, इसके बहुत बड़े कारखाने ये Bihar की धरती पर लग रहे हैं। 2006-7 से ये कागज पर मसला चल रहा है, भाषणों में काम आ रहा है, लेकिन धरती पर कुछ हो नहीं पा रहा है। कोई टेंडर के लिए तैयार नहीं होता था। हमने कुछ इनोवेटिव चीजें की टेंडर में, हमने एक्सपोर्ट का लक्ष्य तय किया, हमने भारत की रिक्वायरमेंट का हिसाब लगा करके ऑर्डर प्लेस करने का निर्णय किया और वो ऐसी व्यूह रचना थी कि दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियों को लगा कि अब इसके अंदर हम टेंडर लेकर के जा सकते हैं और अगर मिल गया तो काम हो सकता है। उस प्रक्रिया ने रंग लाया, दुनिया की बहुत बड़ी कंपनियां आई, चालीस हजार करोड़ रुपयों का फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन दो जगह पर Bihar की धरती पर आने वाला है, वो हिंदुस्तान के अंदर सबसे बड़ा माना जाएगा। ये प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, ये प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और कम समय में ये सरकार बनने के बाद 18 महीने हमें मिले हैं दिल्ली में, लेकिन 18 महीनों में Bihar हमारी प्राथमिकता है, क्योंकि भारत का विकास करने के लिए Bihar का विकास अनिवार्य है, ये हम मानते हैं। और इसलिए इस काम को भी अंजाम दिया गया है और उसका परिणाम भी आने वाले दिनों में मिलने वाला है। भाइयों बहनों, आज के युग में gas pipeline, gas, gas pipeline भी उतना ही महत्व रखती है।
अगर हम गैस कनेक्टिविटी करते हैं, पाइपलाइन का खर्चा बहुत होता है, लेकिन उसके बावजूद भी Bihar को गैस कनेक्टिविटी से जोड़ने की दिशा में हम तेज गति से आगे बढ़ रहे हैं, जो आने वाले दिनों में यहां के जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला है। मेरे Bihar के प्यारे भाइयों बहनों, आपने इस बजट में देखा होगा कि हमने गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन देने का बीड़ा उठाया है। मैं जानता हूं काम कठिन है। गरीबी की रेखा के नीचे जीने वाले 5 करोड़ परिवारों को आने वाले 3 वर्ष के अंदर अंदर चूल्हे की जगह पर गैस का सिलेंडर मिल जाए और उन माताओं बहनों को धुएं से बचा लिया जाए, उनके आरोग्य की चिंता किया जाए, इसके लिए एक अहम जिम्मेवारी सर पे उठाई है। वैज्ञानिक कहते हैं कि चूल्हा जला करके, लकड़ी जला करके, कोयला जला करके जो मां खाना पकाती है, तो खाना पकाते पकाते जितना धुआं उसके शरीर में जाता है वो 400 सिगरेट के बराबर होता है। एक दिन में 400 सिगरेट का धुआं अगर हमारी माताओं के शरीर में जाए तो उनके शरीर का क्या हाल होगा, उनके बच्चों का क्या हाल होगा। ये मानवता का काम है और इसलिए हमने सरकार की तिजोरी से जितना खर्चा लगे लेकिन बीड़ा उठाया है कि गरीब परिवारों को अब ये चूल्हा, ये कोयला, उसका धुआं, उससे मुक्ति दिलानी है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हमारे देश में आजादी के इतने साल हो गए, अब भी गांवों में बिजली नहीं पहुंची है। और बिजली पहुंचाना ये कोई लग्जरी नहीं है। बिजली ये अब जीवन का हिस्सा बन गई है। वो कोई रईसों का खेल नहीं है, गरीबों के लिए जरूरी है।
मैंने एक दिन रिव्यू लिया कि भाई क्या हाल है। मैं हैरान था, आजादी के 70 साल होने आए, 18,000 गांव ऐसे थे जहां अभी बिजली का खंभा भी नहीं पहुंचा। मैंने अफसरों को कहा मुझे 1000 दिन में काम पूरा करना है, जो 70 साल में नहीं हुआ वो 1000 दिन में पूरा करना है। बीड़ा उठाया, अभी तो 1000 दिन पूरे होने की देर है, बहुत दिन बाकी है, लेकिन मुझे आज पता चला 6000 से अधिक गांवों का काम पूरा हो गया, बिजली पहुंच गई। और उसका सबसे ज्यादा लाभ उत्तर प्रदेश और Bihar के गांवों को मिला है। और मैं नीतीश जी का आभारी हूं कि इस काम को गति देने में उनकी राज्य सरकार तरफ से भी पूरा सहयोग मिलता रहा है और उसके कारण ये काम भारत सरकार गति से कर रही है। और मुझे तो विश्वास है अगर एक बार भारत सरकार और Bihar सरकार तय कर ले तो पूरे हिंदुस्तान में इन जो 18,000 गांवों का काम बाकी है उसमें से Bihar को सबसे पहले हम पूरा कर करके एक गौरवान्वित Bihar बना सकते हैं। और जिस तरह चला है काम, मेरा विश्वास है कि हो जाएगा, ये काम हो जाएगा। और इसलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, चाहे बिजली हो, सड़क हो, पानी हो, रेल हो, इन चीजों को सामान्य मानवी की आवश्यकताएं हैं और उन आवश्यकताओं की पूर्ति करने का प्रयास। Bihar से बहुत बड़ी मात्रा में हमारे नौजवान हिंदुस्तान के कोने-कोने में आते जाते रहते हैं, पढ़ने के लिए जाते हैं, रोजी रोटी कमाने जाते हैं, लेकिन रेलवे में अगर जाना है तो उसका दम उखड़ जाता है। लंबी सफर की ट्रेनों में आरक्षण की सीमा रहती है। इस बार हमारे रेल मंत्री श्रीमान सुरेश प्रभु जी ने एक बड़ा अहम कदम उठाया है और मैं मानता हूं उस अहम कदम का अगर सबसे ज्यादा कोई फायदा उठाएगा तो Bihar का नौजवान उठाएगा। वो अहम कदम ये उठाया है कि लंबी सफर की जो ट्रेन है उसमें 2 या 4 डिब्बे ऐसे लगेंगे, दीन दयालु डिब्बे, जिसमें आप लास्ट मोमेंट भी चढ़ जाना है तो चढ़ जाओ और जहां जाना है पहुंच जाओ।
ये इसलिए किया कि गरीब व्यक्ति उसके, उसको अगर दूर जाना है, बेटा अगर कहीं Bihar से बाहर काम कर रहा है, अचानक मां बीमार पहुंच पड़ गई और उसको पहुंचना है तो रिजर्वेशन तो संभव नहीं होता है। ये एक ऐसी व्यवस्था रहेगी कि जिसके कारण ऐसे लोग परेशानी न भुगतें और समय पर पहुंच सके। विषयों को ऐसे लिया गया है कि जिसके कारण आज हमारे देश में एक neo middle class, middle class, उसका बल्क भी बहुत बढ़ रहा है। बहुत बड़ी मात्रा में मिडिल क्लास का बल्क बढ़ रहा है। वो पहले से थोड़ी प्लस सुविधा चाहता है और इसलिए हमने एक हम सफर ट्रेन शुरू करना तय किया है, जिसमें तृतीय श्रेणी का एयर कंडीशन को ट्रेन रहेगी, जो सामान्य middle class, lower middle class के लोग आर्थिक रूप से उनको लिए सुविधा रहेगी और वे अच्छी स्पीड से चल पाएगी। हमारे देश में रेल बहुत पुरानी है, लेकिन रेलवे को हम अब पुरानी रहने देंगे तो रेल बोझ बन जाएगी। जिस रेल ने हिंदुस्तान को गति दी, वह रेल अगर वैसे ही पुराने हालात में रही तो वही बोझ बन के देर नहीं लगेगी। और इसलिए रेल का पूरी तरह नवीनीकरण होना चाहिए। उस दिशा में सुरेश जी हमारे बड़े इनोवेटिव हैं, नए नए आइडिया लाते हैं, दुनिया लोगों से माथापच्ची करते रहते हैं, विदेशों से धन भी लाते हैं। और मैं विश्वास से कहता हूं कि बहुत ही कम समय में पूरी रेल का कायाकल्प हो जाएगा, रेल का नवीनीकरण हो जाएगा। चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला हो, चाहे गति का मामला हो, चाहे पैसेंजरों की क्वालिटेटिव सेवा का मसला हो, चाहे रेलवे स्टेशनों की सुविधा का मसला हो, चाहे पैसेंजर की कंप्लेंट का मुद्दा हो, चाहे डिजिटल टेक्नोलॉजी के द्वारा मोबाइल फोन से रेलवे की सेवाएं लेने की बात हो, अनेक पहलुओं पर एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव वे में रेलवे के नवीनीकरण का काम चल रहा है। एक बीड़ा उठाया है, तेजस नाम की ट्रेन। ये तेजस ट्रेन 130 की स्पीड से चलाने का इरादा है। आज हमारी ट्रेन बहुत कम स्पीड से चलती है। इतना बड़ा देश, वो अब छुक छुक गाड़ी से नहीं चल सकता है, उसको गति देने की आवश्यकता है। और इसलिए एक नया कंसेप्ट प्रायोगिक रूप में ये तेजस के द्वारा तेज गति से चलाने का इरादा लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं। मैं ये सारी बातों से आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, मैं देशवासियों को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि रेल ये सिर्फ यातायात या आवागमन का साधन नहीं है, रेल भारत के अर्थतंत्र को गति देने वाला एक गतिशील माध्यम है और उसको गति देने की दिशा में हम स्वयं सरकार को गतिशील बनाया है और यही आने वाले दिनों में परिणाम देने वाला है। आज ये जो तीनों प्रोजेक्ट प्रारंभ हुए हैं, मैं मानता हूं पटना के लिए तो ये बहुत बड़ा वरदान है। आज ऑलरेडी ट्रेनें चलना शुरू हो गया है, चाहे मुंगेर हो चाहे मोकामा हो, ये तीनों पूरे Bihar को एक प्रकार से हमें अपने आप में समाहित कर लेते हैं। इसका कितना बड़ा प्रभाव पैदा होने वाला है, इसका Bihar के हर व्यक्ति को पता है। मैं आज Bihar को लाख लाख शुभकामनाएं देता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और रेलवे मिनिस्ट्री को भी बहुत बधाई देता हूं। धन्यवाद।